जेल से बाहर आने के पांच दिन बाद फाइनली KRK ने बताया कि उनके साथ जेल में क्या हुआ। KRK ने अपनी एक पोस्ट में ये भी बताया कि जेल के अंदर पुलिस उनसे किस तरह से पेश आई और किस टॉर्चर से उन्हें गुजरना पड़ा। कंट्रोवर्शियल Tweet के मामले में KRK को 30 अगस्त को mumbai airport से अरेस्ट कर लिया गया था। उसके बाद उन्हें 14 डेज की जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया। इसी बीच एक और केस उनका हो गया और उस कारण भी KRK को जेल में 9 दिन रहना पड़ा। KRK जेल से बाहर आ चुके हैं। सोशल मीडिया पर वो जितने एक्टिव रहते थे और जिस तरह की बातें करते थे, वैसे तो अभी तक KRK ने कुछ भी पोस्ट नहीं की है, लेकिन आज KRK ने अपना दर्द बयां किया है कि आखिर जेल में रहते हुए उनके साथ क्या हुआ। KRK ने बताया कि जेल में उन्हें ऐसा टॉर्चर किया गया कि 10 दिन में उनका 10 किलो वजन घट गया। KRK का कहना है कि जेल में उन्हें खाना नहीं दिया गया। पिछले 10 दिन उन्होंने सिर्फ और सिर्फ पानी के सहारे गुजारे और इस कारण उनकी ये हालत हो गई। KRK ऑलरेडी एक हार्ट पेशेंट है। KRK जब अरेस्ट हुए थे तब भी उन्हें सीने में दर्द हुआ था, जिसके बाद उन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया और एक दिन वो हॉस्पिटल में एडमिट भी रहे। इसके बावजूद अगर जेल में उनके साथ ये ट्रीटमेंट हुआ है तो वाकई में चिंता की बात है।